हेलो दोस्तों, आज हम हिंदी व्याकरण के अंतर्गत sahayak kriya का अगर प्रश्न हमें पूछा जाता है तो वो कैसे सॉल्व करेंगे ये देखते हैं। sahayak kriya के अंतर्गत दो वाक्य दिए जाते हैं। यहाँ sahayak kriya पहचान कर लिखनी होगी। यह लिखते समय sahayak kriya का जो मूल रूप है वो हमें लिखना पड़ता है। अब sahayak kriya हमेशा मुख्य क्रिया के साथ आती है, यह याद रखना ज़रूरी है, ये ध्यान में रखना कि sahayak kriya हमेशा मुख्य क्रिया को जोड़ के आती है। वह मुख्य क्रियाओं की सहायता करती है। अर्थ यह है कि वाक्य में दो क्रियाएं आती है, पहली होती है मुख्य क्रिया और दूसरी उसको सहायता करने वाली sahayak kriya. वाक्य की अंत की दो क्रियाओं में जो पहली क्रिया रहती है वो रहती है मुख्य क्रिया, और वाक्य में होने वाली जो अंतिम क्रिया रहती है वो रहती है sahayak kriya. अर्थात यहाँ संयुक्त क्रिया का रूप आता है। जैसे देखो, हम एक उदाहरण ले लेंगे तो आपको समझ में आ गए, आ जाएगा। उदाहरण ये है, गोवा का नाम सुनते ही मन प्रसन्न हो गया। अब ऊपर के वाक्य में हो यानी होना, यह क्या है? मुख्य क्रिया, और उसको सहायता, उसे सहायता करने वाली आ, कौन सी क्रिया आई है? गया। हो गया, गया मतलब जाना, यह sahayak kriya है। ध्यान में रखो, हो गया यह संयुक्त क्रिया है जिसमें हो होना यह मुख्य क्रिया और गया जाना यह sahayak kriya का रूप है। तो उत्तर लिखते वक्त हमें पहले sahayak kriya पहचानना जरूरी है। ऊपर के वाक्य में गया यह sahayak kriya है और उस क्रिया का मूल रूप है जाना। तो हम उत्तर कैसे लिखेंगे? उत्तर लिखते समय गया डैश ब्रैकेट में जाना, इस प्रकार हमें लिखना पड़ेगा। अब जैसे देखो, एक दो दो तीन उदाहरण। तुमने सब कुछ ठीक कर दिया, हमें सिर्फ sahayak kriya यहाँ पे देनी है। आंसर में सिर्फ sahayak kriya आएगी। क्या है sahayak kriya? दिया, और उसका मूल रूप ब्रैकेट में आएगा देना। मुझे दस दिन अस्पताल में रहना पड़ेगा। अब sahayak kriya क्या है? पड़ेगा, और ब्रैकेट में आएगा उसका मूल रूप पढ़ना।
जरा नाश्ता तो कर लीजिए। सहायक क्रिया क्या हो जाएगी? लीजिए, और उसका मूल रूप ब्रैकेट में आएगा लेना। टैक्सी सड़क पर दौड़ पड़ी। सहायक क्रिया क्या है? पड़ी, और मूल रूप ब्रैकेट में पड़ना। वह अपना काम कर चुका। सहायक क्रिया चुका, और ब्रैकेट में मूल रूप आएगा चुकना। मुंह झूठा करके थोड़े ही उठ जाऊंगी। सहायक क्रिया जाऊंगी, और उसका मूल रूप ब्रैकेट में आएगा जाना। हम लोग दिन भर पणजी शहर देखते रहे। सहायक क्रिया है रहे, और उसका मूल रूप आएगा रहना। तो हमें जब उत्तर लिखना है तो उस वक्त हमें उस वाक्य की सहायक क्रिया पहचाननी है। उत्तर लिखते वक्त ठीक से लिखना, सहायक क्रिया ऐसे लिखना है, और उसके बाद हमारा आंसर आएगा जो भी सहायक क्रिया है वह, और उसके बाद हम डैश करके ब्रैकेट में उसका मूल रूप भी लिखेंगे। ध्यान में रखो, जब सहायक क्रिया का प्रश्न प्रश्न पत्र में आता है तो हमें सिर्फ सहायक क्रिया का ही रूप लिखना है। वो मुख्य क्रिया जो भी हो, हमें उसके बारे में कुछ नहीं लिखना है। हमें सिर्फ सहायक क्रिया पहचाननी है और उसका मूल रूप हमें ब्रैकेट में लिखना है। जो सहायक क्रिया का रूप है वो कहाँ होता है? वाक्य के अंत में होता है। वह प्रश्न पत्रिका में, प्रश्न पत्र में आया हुआ रूप हमें लिखना है और उसमें होने वाली मूल क्रिया हमें कोष्टक में लिखनी है। बहुत आसान है, आपको पूरे मार्क मिल सकते हैं। सिर्फ आप क्या करिए कि बहुत सारे उदाहरण लेके उसमें सहायक क्रिया की प्रैक्टिस करना घर पे, सहायक क्रिया वो क्रिया लिखना और उसके बाद उसका मूल रूप लिखना। इस तरह से अगर आप प्रैक्टिस करते जाओगे तो आपको आसानी से पूरे मार्क मिल सकते हैं। ठीक है, बाय।